नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari job sangam यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप navy Agniveer एसएसआर का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, क्योंकि इसके जो एडमिट कार्ड हैं जारी हो चुके हैं। इसमें जो है अभी कुछ राज्यों के एडमिट कार्ड आए हुए हैं और कुछ राज्यों के एडमिट कार्ड नहीं आए हुए हैं। तो आप लोगों को इसे जो है बीच बीच में चेक करते रहना है, क्योंकि अभी सभी जगह के एडमिट कार्ड नहीं आए हुए हैं। एडमिट कार्ड आपको कहाँ से डाउनलोड करना है इसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये एडमिट कार्ड जो है कैंडिडेट को इसमें शॉर्ट लिस्ट किया गया है, जिनके भी परसेंटेज अच्छे थे, जिनके भी मार्क्स अच्छे थे, उन्हीं कैंडिडेट के यहाँ पे एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं। तो आपके एडमिट कार्ड जारी हुए हैं या फिर नहीं, कैसे चेक कर पाएंगे। इसके साथ ही किन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, किन को रिजेक्ट कर दिया गया है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, नेवी अग्निवीर एसएसआर का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोल लेना है। उसके बाद में आपको सर्च बार में टाइप करना होगा सरकारी संगम डॉट कॉम। इस प्रकार से आपको टाइप करना है सरकारी संगम डॉट कॉम। उसके बाद में जो है आपको सर्च करा देना है। जैसे ही आप सर्च कराएंगे सरकारी संगम डॉट कॉम की जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल के आ जाएगी, जिसका लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो आप चाहें तो इस वेबसाइट पे डायरेक्ट वहां से भी आ सकते हैं। और यहाँ पे आने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर यहाँ पे दिया गया है navy Agniveer SSR admit card 2022। तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल के आएगा और इस पेज में आपको बिल्कुल नीचे की तरफ जाना है। जैसे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे दिया है डाउनलोड एडमिट कार्ड। इसके सामने जो क्लिक here का ऑप्शन है आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने वो पेज खुल के आ जाएगा, जहां पर कि सबसे पहले यहां पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। जिस भी आप स्टेट से हो आपको अपना स्टेट यहाँ पे डालना होगा और ये कैप्चा कोड डाल के आपको सेव ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। यहाँ पे जो है मोबाइल मैंने ओपन किया है तो इसकी वजह से सही से दिख नहीं रहा है। यहाँ पर आपका जो है ईमेल आईडी आपको डालना होगा और आपको पासवर्ड डालना होगा, जो कि पासवर्ड जब आपने फार्म भरवाया होगा उस समय पासवर्ड मिला था, तो उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे डालना है और कैप्चा कोड डाल के आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपने जो भी एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई किए होंगे सभी जो है यहाँ पर शो हो जाएंगे इस सबमिटेड वाले सेक्शन में। यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने जो भी अप्लाई किया यहाँ पे शो हो रहा है। और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको क्या करना है या फिर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे अग्निवीर वाले के सामने यहाँ पे नीचे जो है व्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप व्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे आपको समझने वाली चीज़ है। यहाँ पे इनका दिखा रहा है रिसिप्ट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो यहाँ पे इनका ये ग्रीन हो चुका है। और उसके बाद में शॉर्ट लिस्टिंग, शॉर्ट लिस्टिंग का मतलब जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं, जिनके एडमिट कार्ड आए हैं, उनका ये भी ग्रीन हो चुका है। तो जिनका ये ग्रीन हो गया होगा उनका जो एडमिट कार्ड जो है आ गया होगा, उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक जो है इसी के नीचे स्टेटस जो दिखा है यहाँ पे सबमिटेड, इसके नीचे ही यहाँ पे जो है डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन दिया गया होगा। उस लिंक पर क्लिक करके वो अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके साथ ही मैं आपको बता दूं, जिनका ये रेड हो गया होगा, लाल कलर में जिनका हो गया है शॉर्ट लिस्टिंग, इसका मतलब ये है कि जो भी इनकी कट ऑफ है उस कट ऑफ में उनका नहीं आया, इसलिए जो है उन्हें निकाल दिया गया, उन्हें जो है शॉर्ट लिस्ट नहीं किया गया, उनका एडमिट कार्ड जो है नहीं आएगा अगर लाल कलर में हो गया है तब। उसके साथ ही इनका देख रहे हैं अभी ना लाल ही हुआ है और ना ही इनका हरा ही हुआ है। इसका मतलब ये है कि अभी जो इनका एडमिट कार्ड है नहीं आया है, इन्हें थोड़ा सा आप इंतज़ार करना होगा, क्योंकि हर एक राज्य के एडमिट कार्ड जो है अभी नहीं जारी किए गए हैं। तो आपको एक दो दिन तक जो है इसे खोल के चेक करते रहना है। जब भी आपका ये तो रिजेक्ट होगा तो लाल हो जाएगा, और जो है अगर आ जाएगा तो ये ग्रीन हो जाएगा। सारे जो सेक्शन है धीरे धीरे करके ग्रीन होते जाएंगे और आपके एडमिट कार्ड जो है नीचे यहाँ पे लिंक दिया रहेगा। उसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि जिनका लाल कलर में यहाँ होगा, यहाँ पे रेड जिनका रहेगा, रेड पूरा कलर में रहेगा, तो उनका जो है यहाँ पे दिखाएगा कि ये जो है आपको जो है शॉर्ट लिस्ट नहीं किया गया। उसके साथ ही नीचे आपके स्टेट का नाम, उसके साथ ही जो है बी ओ यानी कि कट ऑफ भी दिया रहेगा कि आपका कट ऑफ जो है यानी कि आपके स्टेट का कट ऑफ इतना था, लेकिन आपको जो है आपका कट ऑफ कम होने की वजह से आपको शॉर्ट लिस्ट नहीं किया गया है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है indian navy Agniveer SSR का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, आपको शॉर्ट लिस्ट किया गया है या फिर नहीं किया गया है, आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। इसके साथ ही आपके यहाँ का कट ऑफ कितना गया है उससे भी जो है आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।